आप देखिए मेरे साथ कौन आए हैं राम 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 रा प्रणाम तो हम करने आये हैं माता हनुमान के माता-पिता मेरे माता-पिता के समान है हमारा प्रणाम सिकार कीजिए हमारे आश्रम में आपका स्वागत है प्रभू आश्रा करती हूँ कि मेरे पुत्र ने आपकी सेवा में कोई कमी नहीं रखी होगी मेरे दूद पिलाज रखी होगी इसमें माता हनुमान की साहिता से ही मैं अपनी भार्या सीता को ढूंड सका मेरे रक्षा कीजिए ना यह आभुशन कदाचित माता सीता के ही हैं हनुमान के कारण ही हम रावन के भाईयों और पुत्रों को पराज़ित कर सके हैं हनुमान ने कुटिल मही रावन से भी हमारी रक्षा की और हनुमान के सहयोग से ही मैं रावन का और देवी सीता शतनन रावन का वद कर सके हैं मेरे लाग प्यार पालन पोशन मेरे वाकसलिय और मेरे दूद की यही लाज रखी तुमने तुम्हारे होते हुए श्री रावन को रावन का वद करना पड़ा क्या इस मा के दूद में इतनी भी शक्ती नहीं थी कि मेरे पुत्र के होते हुए देवी सीता को शतनन का वद करना पड़ा मुझे मेरे दूद पर गर्भ हुआ करता था जब मेरा पुत्र बड़ी से बड़ी चुनोतियों पर अकेले ही बिचय प्राप्तिया करता था बड़े से बड़े राक्षतों का बद करता था इस पर क्या हो गया है तुम? क्यों मेरे दूद को लजज़त कर दिया है तुम? कुमार कदाचित आप इस मां से जानना चाहते हैं कि वो अपनी दूद की महिमा का इतना बखान क्यों कर रही है मेरे मन में क्या चल रहा है? माता अन्यना को कैसे ग्यात हुआ? तो देखिए एक मा के दूद की शक्राइब दूद का ये भायानक कोफान तो हमारी और ही बढ़ रहा है अगर ये इस और आ गया तो हम सब मारे जाएंगे मा? कुमार अब तो आपको एक मा की दूद की शक्ती का आभास हो गया होगा शमा करे माता मेरा आशे आपका अनादर करना नहीं था मुझे ग्यात है एक रगुबंशी कभी किसी का अनादर नहीं कर सकता किन्तु आज एक मा के दूद की शक्ती का उजागर हो गया माता आपके प्राकरम से ये भी ग्यात हुआ कि आपके लाडन पोशन की शक्ती ही हनुमान के अंग-अंग में है जिसके कारण इन्हें कोई भी परास्त महीं कर सका माथा अक्ष कुमार का वद करने वाले हनुमान चाहते तो रावन के साथ ही संफून लंका का दहन कर देते परन्तु मात्र बल्शाली बजरंगी नहीं अनुमान महाग्यानी महावीर है मेरी मर्यादा का मान रखने के लिए उन्होंने सदैव स्वयम को मर्यादा की परिधी में बांदे रखा जिसके लिए मैं इनका आभारी हूँ और सदैव अंजनय का अभारी रहूँगा मुझे तुम पर गर्ग है पुट्ट मा आपका आंश हूँ मैं मैं जो भी हूँ आपके प्रेम और पिता श्री के मार्क दर्शन के कारण ही तो हूँ मा आपके दर्शन और आशिश पाकर आपका ये पुत्र धन्य हो गया मा परंतु अब हमें आप प्रस्थान करने की आज्या दीजिए मा हमें जाना होगा अयोध्या में प्रभु श्री राम के अनुज उनकी प्रतीक्षा कर रहे हैं हमें किसी भी अवस्था में सुर्यास्त के पूर्व वहाँ पर पहुँचना ही होगा अन्य था अभी कुछ समय पूर्वी तो आए हो पुत्र अभी ही चले भी जाओगे मा के हाथ का भोजन खाए दुन एक मा का हृदय कैसे माने का एक मा के लिए तो ये दंड समान होगा कि मेरा पूर्व श्री राम और उनकी सेना सहिब हमारे आश्रम में आए और भूके ही चले गए परन तु माता भरत भाया हनुमान इतने समय से हम में से किसी ने भी भोजन कहां किया है किसलिए आज हम माता के हाथों का भोजन तो अवश्य करेंगे माता के हाथ के भोजन से तूटे इस से अधिक शुब और क्या हो सकता है हनुमान तुमने भी तो प्रण लिया था कि मेरा कारे पूर्ण किये बिना तुम भोजन ग्रैंड नहीं करोगे तो आज मेरा काज संपन होने पर तुम माता के हाथों के भोजन का सवभाग्य प्राप्त करो प्रभू और माता के आदेश को कैसे टाल सकता हूँ मैं परन्तु भाईया भरत उनकी चिंता सता रही है मुझे हे कुमार आयोध्या की ओर आने वाले सभी मार्गों से दूत लौट आये हैं परन्तु प्रभू श्री राम के आगमन का कहीं कोई संकेत नहीं है अनुश शत्रोग्न चिता प्रज्वलिट कर दो भोजन अन्जनी मात बनाये केशरी पतल स्वयम लगाये भोजन प्रथम ग्रहन रधुराई तब कपी मैया हस्त से खाई राम सिया राम सिया राम जै हनुमाई त्रिप्त कपीश्व अवध बिहारी देख सिया भावुक हो आई आसिस अंजनी माई प्रदाना तत पश्याता सब प्रस्थाना राम सिया राम सिया राम जै हनुमाई ये गाथा महा मली हनुमाई की रुचिकर लीला राम भगधिकी जै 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 रगुरंदन राम जै जै महा मली हनुमाई जे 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 रगुडंदन राम जे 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 महा दलिवाद। मैं तुम्हें आशीश देती हो पुतर कि तुम पर आने वाला हर संकर आने से पूर भी टल जाए। जे जुम्हें पर आने से जे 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 जाए। होज। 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 खारााााा खाराााााण यहां अनर्थ घटित हो उसके पूरो राम भहिया को लाट आना चाहिए सुर्यास्थ होने ही बाला है कहीं भहिया भरत तिराश होकर नहीं नहीं यह नहीं हो सकता स्वामी आकाश मार्क से हमारे आगमन से अनभिग्या है भरत भहिया इसलिए समय रहते हमारा वहाँ पहुचना अती आवश्यक है चिंता मत करो सीते माता अंजना का आशीश प्राप्त किया है हमने इसलिए हमारे साथ कोई अनिश्ट नहीं घट सकता क्योंकि माता के आशीश को फलित होने से कोई नहीं रोक सकता भाईया को दिये हुए बचन के अनुसार मैं सूर्य की अंतिम किरन तक उनकी प्रतीक्षा करूँगा सीते यदि सूर्य की अंतिम किरन लुप्ध होने से पूर्व मैं वहाँ नहीं भी पहुचा तो मेरे आने की सूचना वहाँ अवश्य पहुच जाएगी हनुमान सूर्य देव के प्रकाश से भी अधिक तीवर गती से जाकर भरत को रुपने के लिए मनाएंगे प्रभू आप आदेश दीजियें मैं तो सुर्यास्ति के पूर्वी अयोध्या पहुंच जाऊंगा समत कीजिए स्वामी अपने प्रण को पूर्ण करने का हट मत कीजिए भाया रुक जाईए स्वामी मैं आपके पाउं परता हूं भारत भाया मत जाईए मत जाईए भाया रुक जाईए स्वामी अनुमान, ये कारे एक मात्र तुम ही कर सकते हो, अपनी अतुलनी गती से तुम उश्पक विमान से भी पूर्व बहां पहुँच सकते हो, इसलिए जाओ, और अनुज भरत को अपना प्रण तोड़ने के लिए मनाओ, और उनको सूचित करो, कि उनके मिलने से पूर्व, हम रि प्रभू, मैं भरत भाईया को रोकने का हर संभोग प्रयास करूंगा, दुर्गम काज जगत के जेते, सुगम मनुग्रय तुम्रे तेते, मुझे ग्या थे, तुम्हे इस कारे में अवश्चे ही सवलता प्राप्त करूंगे, परन्तु प्रभू, इसके लिए मुझे आपके चर्णों की धूल प्राप्त करनी होगी, प्रभू, आपके आशिर्वात के बिना हनुमान कुछ भी नहीं कर सकता, प्राप्त कर सकता प्राप्त कर दोगे, राप्त कर दोगे, कि प्रूप्ट रम लगला कि नियुन खंग रम चियुन मुश्ट भूला कि नियुन तो झान वसे रह सिर्ञे कि नियुन तयोब जान प्रूपैय। झार प्रेट लो रम्रम्रम्रम्रमinary आएपी न मुड्रा आएपी बाइप स्सूती T dwelling आएप एराम आएपराम, कुआ भाएपी ए प्राम मुड्राम, धिए ए राम बाएपी, िर्शिहां, भा-म, यजिदूराम आएप आएपराम, भा-म, यू आएप से अएपराम, ज से एढएप एपराम, प्राम, यूज कर द कि इतने कटोर मत बनो पुत्र चिता भी जाने का हट त्याग दो भारा अट्या लाटा भारा पुत्र रहता मत करो रोक जाओ अपने माताओं की गुहार सुन लो पुत्र हट्याग दो जो वचन दिया है उसे तो पूर्ण करना ही पड़ेगा थोड़ी देर प्रतिक्षा और कर लीजे भरत भाईया राम भाईया बस आते ही होंगे पुत्र चिता भाईया रुक जाईए रुक जाईए रुक जाईए रुक जाईए कुमार मुझे ख्षमा करना भाईया अब मैं और विलम नहीं कर सकता यदि आप लौट कर आजाते तो मैं वश्यर हो जाता जाईए श्री राम जाई श्री राम ये आकाश मार्गी से इतनी तीवर गती से आने वाला ये देविवेक्ती कौन हो सकता है? अन्मान? अन्मान? प्रणाम माता प्रणाम भरत भाईया मैं आपको सुखद सूचना देने आया हूँ प्रणाम भरत भाईया कि शीग्र प्रभूश्री राम यहां पर आ रहे हैं भरत भया मेरा विश्वास कीजिए आपके अग्रज यहां पहुँचने ही वाले हैं इसलिए आपको अब चिता में प्रवेश करने की कोई आवश्रक्ता नहीं है परंतु हनुमान मैंने प्रण लिया है और अपने प्रण को पूरा करने के लिए मुझे इस जलती चिता में प्रवेश करना होगा परंतु भरत भया अपनी प्रतिग्या के अनुसार प्रभूश्री राम समय रहते अयोध्या राज्य की सीमा में प्रविष्ट हो चुके थे वे पूरी वानर सेना के साथ आकाश मार्ग से आ रहे हैं और मैं उनके चरणों की धूल लेकर प्रस्तुत हुआ हूँ मुझे विश्वास है आपके लिए प्रभू के चरणों की धूल उतना ही महत्वर रखती है जितना उनका स्वेम यहां आना और जब प्रभू श्री राम की चरणों की रज यहां पहुँच चुकी है तो आपका वचन खंडित नहीं हो रहा है इसलिए अब आप और सभी विचारों को मन से हटा कर प्रभू के स्वागत की तयारी कीजिए आप उचत कह रहा हैं अनमान भाईया के चरणों की रज योध्या पहुँचते ही मुझे उनकी उपस्थिती का आभास होने लगा है कदाचित इसलिए इस चिता की अगनी विशान्थ हो गई है मेरे अग्रच मेरे भाईया श्री राम आ रहे हैं वो घर लोट रहे हैं मेरे भाईया श्री रहे हैं हनुमान यदि वो आयोध्या की सिमा में प्रवेश कर चुके हैं तो तुम मुझे बताईए इस समय कहां पर है वो अब तक वो रिशी भारद्वाज के आश्रम पहुच चुके होंगे प्रणाम रिशीवाय प्रणाम प्रभू पुनह आपके दर्शन पाकर मेरी समस्त आशाय पूर्ण हो गई आज पुनह मुझे मेरा जब तप योग और वैराग्य सभल होता प्रतीत हो रहा है आपके दर्शन पाकर हम कृतार्थ हो है रिशिवाय हमारे वनवास की यात्रा यहीं से प्रारम हुई थी इसलिए आपके आशिरवात के बिना एक कैसे समाप्त होती है मेरे नेत्र उन हनुमान को देखने के लिए लालाईत हो रहे है जिनका गुंगान तो समस्त जगत कर रहा है अब शेग्र पुश्पक विमान पर आरुण प्रभू श्री राम यहां पहुँचेंगे भरत भया आपको बस कुछ इक्षन और प्रतिक्षा करनी है मुझे आग्या दीजी जिससे मैं यथा शेग्र जाकर उनके साथ लौट कर वापस आऊं प्रणाम माते जाए श्री राम अनुश्रत्रुग्न भाईया के स्वागत के लिए पूरे आयोध्या में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए जी भाईया माताएं आप जाए और भाईया के स्वागत के लिए तैयार हो जाएं मैं उनसे यहीं पर भेट करूंगा मेरे पुत्र प्रेम और राज सत्ता के लोग नहीं राम को बनवास पर जाने के लिए अनेकों कश्ट सहने के लिए बाध्ये किया अब ये लज्जित मा के कई अपने पुत्र राम का सामना कैसे करेगी भाईया आ रहे हैं मेरे भाईया आ रहे हैं ब्रादा श्री राम मैं आपका कितने वर्षों से प्रतीच्छा कर रहा था अन्तता वो घड़ी आ गई है मेरे भाईया श्री राम प्रणाम ब्रिशिवर प्रणाम प्रणाम प्रभू प्रणाम माता प्रभू अब भरत भैया आपके स्वागत के तयारी कर रहे हैं जो कुछ हनुमान के बारे में सुना था सत्य ही था इनके आदमन से सदैव प्रसन्नता का विस्तार होता है और ये सदैव निष्चल सेवा के लिए तत्पर रहते हैं प्रिशिवर अनुमान ही नहीं यहाँ पर उपस्तित प्रतेक मानर ने उन निष्ठा के साथ मेरी सेवा की है मैं इन सभी का आभारी हूँ प्रभू आभारी तो हम हैं जो हमें आपके साथ रहने का औसर प्राप्त हुआ अन्यथा हमवानरों का मुल्य ही क्या था प्रभू आपके साथ रहने से हमारा महत्व भी बढ़ गया है महाराज सुक्रीव आप सभी ने जो किया है उसे ये समस्त जगत नहीं भूल पाएगा आप सबने मिलकर भूखे प्यासे रहकर धर्म का साथ देने का कारे किया है इसलिए अप प्रकृति सदैव आपका साथ देगी मैं वर्दान देता हूँ कि वानरों को अपना पेट भरने के लिए सदा प्रकृति से पर्याप भोजन सामगरी प्राप्त होती रहेगी रिशी भारत गौज की रिशी भारत गौज की रिशी राम की राता सीता की अध्यदी पुत्र हनुमान की रिशी वर अब हमें प्रस्तान करने की अनुमति दीजे कल्यान मस्तु पुश्पक विमान पर आरुण प्रभू श्री राम यहां पहुंचेंगे वो शुप गड़ी कब आई दे भाईया जब आप यहां पे होंगे अजल खुश्पक बड़िख सभते प्रस्तर वाईया जब होड़ी की प्रस्तर अब होड़ी के रुश्पक प्रस्ट प्रस्तर विमान पर श्रायख वहां प्रस्तर है प्यादिए यूदू प्यादिए अवाल लगने गृणाओ आपको पर रखले... अबन आपको तैका जालाओ... वाल्चानल... अबनाओ नहीं लोगनाओ? अबनाओ लोगनाओ ? फम्राओ के और रखले... अबनाओ... इस आपको तोज्डिटन in जापको उतकी जाओडली... रात्रु निलन की की बेला आई आगे भरत के खड़े रघुराई मा ते राम खड़ा उठाए भरत प्रभु चरणों तक आए कमल चरण आश्रू से धोई जोई देखी जे भावुक सोई ने सहित चरणों से उठाए राम चंद्र गले भरत लगाए राम सिया राम चै वनुमां राम सिया राम सिया राम चै वनुमां ये गा था महा बली हनुमां की रुचिकर लीला राम चै जै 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 रगुरंबन राम जै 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 महा बली हनुमां जै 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 रगुरंबन राम जै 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 महा बली हनुमां राम चै जै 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 महा बली हनुमां राम चै जै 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 महा बली हनुमां राम चै जै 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 रगुरंबन राम राम चै जै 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 महा बली हनुमां आपाता लक्ष्माग आपाता लक्ष्माग चलिए भैया हमारा राजभावन और हमारी आयोध्या की प्रजा कब से आपकी प्रतिक्षा में हैं। प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में दुख के बाद सुखाता है। यही प्रत्रिती का नियम है। इसलिए धहरे बनाए रखना चाहिए। यही प्रत्रिती के जीवन में दुखाता है।